Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज फिर से cake के डेकोरेशन की नई वीडियो आपके साथ में मैं शेयर कर रही हूँ। तो आज हम बनाने वाले हैं साढ़े तीन किलो की school bus theme cake का order आया था, मुझे शॉर्ट नोटिस पे आया था, बट फिर भी मैंने इसको कंप्लीट कर लिया। और हम होम बेकर्स जब भी, भी order लेते हैं तीन से चार दिन पहले ही लेते हैं, शॉर्ट नोटिस पे नहीं लेते हैं, बट फिर भी मैंने ये शॉर्ट नोटिस पे order ले लिया क्योंकि बहुत बड़ा cake था, इसको मैंने जाने नहीं दिया। अगर आप बिगनर्स हो या फिर आप होम बेकर्स हो तो शायद आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगी। कभी भी order आता है, शॉर्ट नोटिस पे आता है, तो आप order को ले लिया करें, बिल्कुल जाने नहीं देना है आपको अपने हाथ से। अगर आप अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, बिज़नेस में अगर आपने पैर रखा है तो cake के बिज़नेस में, तो कभी-कभी order अगर आपके बड़े order आते हैं तो यानी कि बड़ी पार्टी होती है तो इसमें बहुत सारे लोग भी आते हैं। अगर cake का टेस्ट बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद आया या फिर उसका डेकोरेशन पसंद आया तो लोग पूछते हैं कि ये कहाँ से आपने order किया, हम भी करना चाहते हैं। तो इसलिए आपको order कभी कैंसिल नहीं करना चाहिए, किसी भी तरीके से order कंप्लीट करके दे देना है आपको। और ये है आज की टिप्स एंड ट्रिक। एक ना एक order तो आपके पास आएगा ही आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे सारी लेयर्स को मैंने कट कर लिया और टॉप वाली जो लेयर है वो मैंने सेवन इंच के मोल्ड में उसको बेक किया था। आधा किलो का बैटर डाला था मैंने उसमें, तो उसमें वहाँ पे मैंने दो लेयर कट की है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे मैंने आइसिंग कर रही हूँ। तो आइसिंग किस तरीके से करना है, तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने थोड़ी सी क्रीम लगाई क्योंकि tall cake और हाइट इसके बस की बहुत ज़्यादा होने वाली है, तो इसलिए इसमें मैं बहुत ज़्यादा आइसिंग नहीं कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा क्रीम नहीं लगा रही हूँ, जैसे आप यहाँ देख सकते हो, क्योंकि वो गिरने के चांसेस हो सकते हैं, स्लिप भी हो सकता है। बट बीच में उसमें अगर आप चाहो तो डबल भी लगा सकते हो सपोर्ट के लिए, जिससे आपका जो cake की जो लेयर है वो स्लिप नहीं होगी, वहीं पर रहेगी। और आप यहाँ देख सकते हो हमारी जो आइसिंग है, मैंने पहले आइसिंग कर ली, उसके बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया है दूसरी लेयर। यहाँ पे हम chocolate chips double chocolate वाला cake बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने लास्ट लेयर जब रखी थी तब कैमरा ऑफ था, तो इसलिए उसमें रिकॉर्ड नहीं हो पाया। मैं दोबारा भी आइसिंग कर रही हूँ, उसमें आपको दिखा दूँगी। यहाँ पे मैंने chocolate chips भी ऐड की हैं और उसके बाद यहाँ पे मैंने Chocolate को मेल्ट करके अच्छे से, और जो गनाश होता है, जो ट्रफल होता है, जो बचा हुआ होता है दूसरी cake का, कल का एक order आया था तो उसका ट्रफल बच गया है। ट्रफल को आप लॉन्ग टाइम तक भी स्टोर करके रख सकते हो, पंद्रह से बीस दिन तक भी स्टोर करके रख सकते हो। एयर टाइट कंटेनर में कुछ नहीं होता, बिल्कुल परफेक्ट रहता है। तो आप दूसरी cake के लिए भी उसको यूज़ कर सकते हो। बीच बीच में हफ्ते में एक बार आप चेक कर लीजिए करें कि आ, आपका ट्रफल जो है वो परफेक्ट है, रखा है कि नहीं रखा है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा ट्रफल में कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो उसको गर्म करके फिर से आप फ्रिज में ठंडा करके रख सकते हो, तो वो बिल्कुल सही रहेगा। उसके बाद यहाँ chocolate truffle की मैंने थोड़ी सी लेयरिंग कर दी है। उसके बाद यहाँ पे हमने तीसरी लेयर को भी रख दिया। इससे क्या है ना, टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। जब हम cake की लेयर के बीच में हम Chocolate एक्स्ट्रा डाल देते हैं तो उससे ज़्यादा अच्छा टेस्ट आने लगता है। और डिपेंड करता है कस्टमर के डिमांड के ऊपर कि उनको कौन से फ्लेवर का cake चाहिए, माइल्ड चाहिए, डार्क Chocolate चाहिए या फिर उनको बहुत अच्छे से Chocolate चाहिए। तो उस तरीके से आप उनके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही आपको cake बनाना है, क्योंकि बहुत लोगों को Chocolate नहीं पसंद है, वो माइल्ड chocolate cake ही खाना पसंद करते हैं। कुछ कुछ को बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है Chocolate खाना, तो आप पहले ही पूछ लिया करें कस्टमर को आपको कैसी, किस टाइप की Chocolate का cake चाहिए, डार्क Chocolate चाहिए, chocolate चिप्स चाहिए, chocolate truffle चाहिए, तो उस तरीके से आपको cake बना के दे देना है। आप अपनी मर्ज़ी से अगर आप उसमें Chocolate सिरप भी डाल देते हो, chocolate चिप्स भी डाल देते हो, काफ़ी लोग पसंद नहीं करते हैं। मुझे बहुत सारे ऐसे ही लोग, लोगों के order आते हैं कि हमें chocolate chips cake के अंदर बिल्कुल नहीं चाहिए, हमारा बच्चा नहीं खाता है, या फिर उसके अंदर हमें सॉस नहीं चाहिए, वो हमें बिल्कुल पसंद नहीं है, हमें बिल्कुल ब्लैक फॉरेस्ट जैसा सिंपल cake चाहिए। इसलिए हमेशा कस्टमर की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही हमें cake को रेडी करके देना चाहिए और जिससे हमें और भी ज़्यादा order आए। अगर हम अपनी मर्ज़ी से cake बनाते हैं तो order भी हमारे हाथ से निकल जाते हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि उनको पसंद नहीं आता, जैसा उन्होंने बोला है वैसा हम नहीं बनाते हैं, इस वजह से। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो मैंने लेयर को रख दिया है और फिर से इसके ऊपर हम whipped cream डाल के और अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। और सोकिंग मैंने कर ली थी बीच में, और सोकिंग बहुत ज़्यादा नहीं की है मैंने, जैसे आप देख सकते हो वीडियो में। वीडियो में दिखाए हुए तरीके से ही आपको अपनी बस, School Bus को रेडी कर लेना है। तो जिस तरीके से मैं यहाँ पे बना रही हूँ, अभी तो और भी ज़्यादा ये टॉल होने वाली है, जैसे आप यहाँ देख रहे हो। अभी तो हमारी बाकी की दो तीन लेयर और भी बची हुई हैं। जैसे आप लोग यहाँ देख सकते हो मैंने हर लेयर में chocolate chips प्लस यहाँ पे chocolate truffle को मैंने मेल्ट करके और थोड़ा सा ठंडा करके फिर भी मैंने डाला है। गरम गरम नहीं डालना है, नहीं तो आइसिंग जो भी की है वो पिघल जाएगी आपकी आइसिंग और बेकार हो जाएगा cake. इसलिए हमेशा chocolate truffle को मेल्ट करके रूम टेम्परेचर पे ही आपको डाल लेना है, जिससे आपकी cake में cake का जो टेक्सचर है, टेस्ट है, वो भी बहुत अच्छा रहेगा और जिससे आपकी जो whipped cream है वो भी मेल्ट नहीं होगी। और whipped cream वैसे ही ठंडी होती है तो रूम टेम्परेचर का जैसे ही हम Chocolate सिरप उस पर डालते हैं, ट्रफल डालते हैं, तो वो वहाँ पे हार्ड हो जाती है, थोड़ा थिक हो जाती है। तो यहाँ देख सकते हो एक साइड में मैंने यहाँ पे जो सात इंच के मोल्ड में मैंने जो बेक किया था, अपना जो स्पॉन्ज किया था, हाफ के जी का जो किया था मैंने, उसके दो लेयर कट किए हैं। वो पतली पतली लेयर हुई है बट दो की है, जिससे मुझे टॉप पे, टॉप की हाइट बढ़ानी थी और जिससे हमारा जो बस का ऊपर का जो टॉप पार्ट होता है ना, तो वैसा लगे और उसका मिरर भी वहाँ पे बनाना था इस वजह से। इससे पहले मैंने इतनी बड़ी साढ़े तीन किलो की बस cake मैंने कभी नहीं बनाई है। इससे पहले मैंने दो बस थीम cake बनाई थी, वो भी एक एक वन वन के जी में बनाई थी, वो भी सेवन इंच के मोल्ड में मैंने इसे बेक किया था और बीच में से कट करके एक के ऊपर एक रख दिया था और उसके बाद सिंपल ही बनाई थी और बहुत ही ज़्यादा प्रिटी थी वो भी। वन के में भी बना सकते हो आप, टू के में भी बना सकते हो। डिपेंड करता है कि आपको कैसे उसको बनाना है, कट कैसे करना है, उस अकॉर्डिंग आपको बना लेनी है। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बिल्कुल यूज़फुल लगी हो तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर लीजिए, जिससे मेरी आगे की हर वीडियो आप तक पहुंचेगी। नोटिफिकेशन का बेल आइकॉन बटन ज़रूर दबाना है, जिससे कोई भी वीडियो आगे की मिस नहीं होगी। हमेशा मेरे चैनल पर जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगा। तो टॉप पे भी मैंने अच्छे से आइसिंग कर ली है और अच्छे से इसको क्रम कोट कर लिया है, जिससे जितना भी क्रम है हमारी, जब हम लास्ट फाइनल आइसिंग करेंगे तो उस पर नहीं आना चाहिए। इस वजह से क्रम कोट करना ज़रूरी होता है cake को। एक साथ बहुत सारी क्रीम लगा के नहीं रखना है स्टार्टिंग में ही, क्योंकि बाद में भी हम क्रीम लगाते हैं, इसलिए हमें सिर्फ क्रम कोट ही करना होता है। और इसको रख देंगे हम फ्रिज में आधे एक घंटे के लिए। तो उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने लिया है वाइट क्रीम ले लिया, उसके अंदर मैंने यहाँ पे लेमन येलो जेल कलर का यूज़ किया है, जिससे हमारी जो क्रीम है वो पतली नहीं होगी। आप लिक्विड कलर भी आते हैं, लिक्विड कलर के एक से दो ड्रॉप यूज़ कर सकते हैं, मैंने पहले वीडियो में भी बताया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छे से सेट हो गई है। पाइपिंग बैग में मैंने क्रीम को भर लिया है और यहाँ पे मैं पाइपिंग बैग से ही पूरे cake के ऊपर क्रीम लगा रही हूँ। आइसिंग कर रहे हैं, जब हम फाइनल आइसिंग करते हैं तो मैं ऐसे ही करती हूँ जिससे सारी जगह पर इवनली बराबर से क्रीम लगे। अगर हम पैलेट नाइफ से क्रीम लगाते हैं तो कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम हो जाती है। तो उसका जो जब भी हम क्लीन करते हैं और साइड वॉल को स्मूथ करते हैं तो बिल्कुल अच्छे से स्मूथ नहीं हो पाती। आप हमेशा इस तरीके से किया करें तो आपकी जो फिनिशिंग है बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आएगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए इस तरीके से। और, और चारों तरफ इसी तरीके से हम पूरी cake को कवर कर लेंगे। जो भी हमारी School Bus है पीछे से भी इसी तरीके से कर लेंगे। कॉर्नर आपको ज़रूर बनाना है जिससे साइड कॉर्नर अच्छे से बने। लास्ट में जब हम पैलेट नाइफ से क्लीन करेंगे, स्मूथ करेंगे cake को, तभी तो जैसे जितना जल्दी हो सके पैलेट नाइफ से और स्क्रैपर से अपनी cake को स्मूथ कर लेना है साइड वॉल को चारों तरफ से, जिससे हमारी cake बहुत अच्छे से स्मूथ हो जाएगी और उसमें बबल नहीं आएंगे। अगर थोड़ा सा भी लेट होता है, आपने ऐसे ही छोड़ दिया पाँच दस मिनट के लिए, तो cake में, cake की क्रीम के अंदर ना बबल आना स्टार्ट हो जाते हैं। आपने देखा भी होगा रखी हुई क्रीम के अंदर बहुत ही जल्दी उसमें बबल्स आ जाते हैं। तो टॉप से भी हम अच्छे से स्मूथ कर लेंगे साइड वॉल को भी, और उसके बाद लास्ट में हम करेंगे स्क्रैपर से साइड वॉल को अच्छे से स्मूथ करेंगे बाद में। और अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैं सबसे पहले इसके कॉर्नर्स बना रही हूँ और थोड़ी सी क्रीम और लगा लेंगे जहाँ पे भी कम रह गई है, जहाँ पे भी बराबर से नहीं लगी है उस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने स्क्रैपर लिया। स्क्रैपर की हेल्प से, स्क्रैपर बहुत साइज़ में बड़ा है, आप जैसे देख सकते हो, हाइट से भी, cake की हाइट से भी बड़ा है। तो साइड वॉल को इस तरीके से स्मूथ कर लेंगे, जिससे cake की और जो कॉर्नर है वो बहुत बहुत अच्छे से बन जाएंगे और बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगेगी। ये semi Fondant cake है, ये पूरी fondant cake नहीं है। आप यहाँ देख सकते हो साइड वॉल अच्छे से स्मूथ हो गई है, दोनों तरफ से यहाँ से भी अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हो हमारी cake की जो फिनिशिंग है मैं किस तरीके से दे रही हूँ, इस तरीके से आपको कर लेना है। ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है हमारी जो फिनिशिंग है, इस तरीके से आपको कंप्लीट कर लेना है। whipped cream के जो कॉर्नर होते हैं वो प्रॉपर शार्प नहीं आते हैं, बड़ी मुश्किल से होता है, तो आपको ध्यान से अच्छे से कर लेना है। तो cake को रख देंगे फ्रिज में, उसके बाद इसका डेकोरेशन रेडी कर लेंगे। डेकोरेशन पूरा ब्लैक कलर का ही रहेगा क्योंकि विंडोज़ वगैरह है और उसके साइड का मिरर वगैरह सब ब्लैक कलर का ही है। तो आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने यहाँ पर रेडी कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर का fondant leliya है। वाइट कलर के fondant के अंदर ब्लैक कलर का जेल कलर ऐड करना होता है, उससे ही आपका ब्लैक कलर बन जाता है। आप चाहे तो fondant बाहर से भी कलरफुल fondant खरीद सकते हो, उसमें कोई भी कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अगर आप चाहे तो घर में ही कलर ऐड कर सकते हो। Food जेल कलर आते हैं, बारह पंद्रह कलर, बहुत सारे आजकल कलर आने लगे हैं। आप कोई भी कलर लेके आ सकते हो और अब मन मर्जी से डिज़ाइन तैयार कर सकते हो और कलर भी उसमें ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ विंडो। विंडो के छोटे छोटे से यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से मैं बना रही हूँ। विंडो सारी रेडी कर लूँगी मैं, पाँच पाँच विंडो रेडी करूँगी। तो यहाँ पे पाँच पाँच रेडी हो गई हैं। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ पे साइड की स्ट्रिप्स बना रही हूँ, चार स्ट्रिप्स मैं रेडी कर लूँगी। तो यहाँ पे हमारी चार स्ट्रिप्स रेडी हो गई हैं साइड के लिए। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं बना रही हूँ फ्रंट का मिरर बना रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पे मैंने इसको अपने जो बस का जो साइज़ है आगे से, वहाँ पे मैंने इंची टेप से या फिर स्केल से उसको मेजर कर लिया था। उसके बाद ही मैंने इसको कट किया। उसके बाद यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे मैंने तीन चार बॉल बना लिए हैं। ये बना रही हूँ मैं, हेडलाइट बना रही हूँ सामने की ट्रक जो बस की जो होती हैं वो बना रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो मिरर बना लिए हैं ब्लैक कलर के, जैसे आप यहाँ देख सकते हो किस तरीके से बनाए हैं। हाथ से ही मैंने ऐसे ही रफली बना लिए हैं, ये बन के रेडी हो गए हैं। और बहुत ही इजी है बनाना, आप बना के ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे मैंने एक स्केल ले ली है और नीचे का जो डिज़ाइन हम बनाने वाले हैं नीचे की तरफ, उसके लिए मैंने ली है। तो यहाँ पे स्केल क्या होती है, बहुत ज़्यादा शार्प नहीं होती है, जिससे fondant अलग अलग नहीं होता है। तो यहाँ पर एक टेक्सचर और डिज़ाइन आ जाता है इस तरीके से, जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है, बस आपको उसी तरीके से अपने बस का जो डेकोरेशन है उसको रेडी कर लेना है। तो बराबर वाला मैंने नाप के ही किया है। तो यहाँ पे हम बना लेंगे टायर। टायर बनाने के लिए यहाँ पे आप किसी भी घर में किसी भी बॉटल का ढक्कन ले सकते हो सेम साइज़ के टायर बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने एक बॉटल ले ली है, बॉटल का जो ढक्कन होता है उसी से मैंने इसके टायर कट कर लिए हैं, या फिर रिंग्स आती हैं चार से पाँच, वो भी आप खरीद सकते हो। तो हमारा डेकोरेशन हो गया है रेडी। अब हम अपने cake के ऊपर जो भी fondant का हमने डेकोरेशन बना के रखा था वो स्टिक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हेडलाइट भी आगे मैंने लगा दी है।
बस के टॉप पे और नीचे की तरफ आप देख सकते हो यहाँ पे भी हमने जो स्ट्रिप्स बना के रखी थी डिज़ाइन वाली वो भी मैं हमने लगा दी है। उसके बाद यहाँ पे लाइट लगा देंगे यहाँ पे भी और दोनों कॉर्नर पे लाइट लगा देंगे। तो यहाँ पे हमारी लाइट लग गई है। उसके बाद यहाँ पे टाइल्स लगा देंगे। अगर आप फॉन्डेंट के टायर्स नहीं बनाना चाहते हो, नहीं लगाना चाहते हो और अगर आपको नहीं अच्छा लग रहा है तो आप oreo biscuit ले सकते हो और चारों टायर उसी के भी लगा सकते हो। सीधा बिस्किट लगा निकालना है और आपको चिपका देना है तो उसके बन जाएंगे टायर्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमने खिड़की बना के रखी हुई थी उनको भी चिपका देंगे पांच खिड़कियों को, और वो भी बराबर की दूरी पे ही हमें लगाना है, आगे बहुत ज़्यादा गैप नहीं रखना है। जिस तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पे स्ट्रिप्स लगा देंगे जो स्ट्रिप्स हमने बना के रखी हुई थी। तो ये भी एक लगा दी है, दूसरी भी हम इसके नीचे लगा देंगे और गैप बहुत ज़्यादा नहीं रखना है हमें, तो उसके गैप के अकॉर्डिंग ही हमें बिल्कुल स्ट्रिप लगानी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने लगाई है। तो दूसरी तरफ भी मैंने लगा दी है और स्टॉप वाला जो मैंने लोगो बना के रखा था छोटा वाला वो भी हमने लगा दिया है। तो उसके बाद दूसरी तरफ से भी हम लगा देंगे। cake के ऊपर बिल्कुल टच नहीं होना है क्योंकि whipped cream का cake है, अगर कहीं पे भी टच हो गया तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा। अगर कहीं पे भी टच हो जाता है तो वहाँ पे हम कुछ कर भी नहीं सकते, फ्लावर भी नहीं लगा सकते। तो इसलिए आपको ध्यान से जो भी डेकोरेशन रेडी किया है उसको अच्छे से लगा लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी बस बहुत अच्छे से रेडी हो गई है। बैक साइड में हम इसकी सीढ़ी बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे सीढ़ी भी पीछे मैंने fondant से ही बनाई है। अगर आपको आज की cake के बस का जो डिज़ाइन है पसंद आया हो, अगर वीडियो यूज़फुल लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे इस तरीके की वीडियो मैं आपके लिए आगे भी लेकर आऊँगी। बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो मेरे चैनल पर और भी आने वाली हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक कीप में ग्रीन कलर की मैंने whipped cream भरी हुई है और यहाँ पे मैंने लिया है ग्रास वाला नोज़ल। इससे हम ग्रास बनाते हैं, घास जो होती है घास घास बनाई जाती है इससे। इसमें छेद होते हैं छोटे छोटे से। इसकी जो पिक है वो आप साइड में देख सकते हो, क्लियर पिक मैंने साइड में शेयर किया। इस टाइप का जो नोज़ल आता है आप शॉप वाले से पूछोगे तो वो आपको दे देगा और बहुत ही इजी से इसके अच्छे से ग्रास बन के रेडी हो जाते हैं। तो यहाँ पे हमारी cake का जो डिज़ाइन है और School Bus बन के रेडी हो गई है। आज की डेकोरेशन और वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज की School Bus का जो डिज़ाइन है आपको कैसा लगा। आगे और भी प्यारी प्यारी डिज़ाइन वीडियोस मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye and thank you for watching.